दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एनालाइज करेंगे John Milton की एक बहुत ही famous poem, world famous poem on his blindness. वैसे इसका असली टाइटल जो है वो है when I consider how my light is spent. On his blindness title तो इसको बाद में मिला था। एक बिशप न्यूटन नाम के भाई साहब ने, नाम याद रखना, इन्होंने पोएम का नाम बदलकर ऑन his blindness दे दिया। 1673 में फर्स्ट टाइम इस पोएम को दुनिया के सामने प्रेजेंट किया गया था। सबसे पहले तो ये पोएम एक सोनेट है। सोनेट 14 लाइनों की होती है। 14 लाइनों की एक पोएम को सोनेट कहा जाता है और मिल्टन की सोनेट सिक्सटीन्थ है, इसको सोनेट सिक्सटीन्थ भी कहा जाता है। और ये एक पेट्रार्कन सोनेट है। पेट्रार्कन सोनेट्स की खास बात ये होती है कि इस टाइप की सोनेट्स में पोएट के खुद से ही आर्ग्यूमेंट्स चलते रहते हैं। पोएम की शुरुआती आठ लाइनों में वो अपनी प्रॉब्लम सुनाता है और बाकी की छह लाइनों में, बची हुई छह लाइनों में सॉल्यूशन बताता है। पोएम की शुरुआती आठ लाइनों को ऑक्टेव कहा जाता है और बाकी की बची हुई छह लाइनों को सेस्टेट कहा जाता है। यहाँ से जब आठ लाइनें खत्म होती है तो सेस्टेट शुरू होता है। जब आठ लाइनें खत्म होती है और नवी लाइन शुरू होती है तो इसमें एक टर्न आता है और इस टर्न को वोल्टा कहा जाता है। ध्यान रखना, इस पोएम में आप देखोगे प्योर रिलीजन फेथ है, भगवान के लिए फेथ, ना कि इरोटिक लव। बदलते टाइम के साथ इन पेट्रार्कन सोनेट्स का, खास करके इस पोएम का टेक्स्ट इतना पुराना होता जा रहा है कि समझ से बाहर हो जाता है। अगर मॉडर्न English में मैं इसको ट्रांसलेट करूं तो ये पोएम कुछ इस तरह की होगी कि when I think about how I went blind before I reach the mid point of my life in this big dark world, कि जब मैं सोचता हूं किस तरह मेरी आंखों की रोशनी चली गई इस बड़े से डार्क वर्ल्ड में, इस अधेड़ उम्र में। And when I consider that my greatest talent, जो मेरा ग्रेटेस्ट टैलेंट है, यहाँ पे किस टैलेंट की बात की जा रही है? ऑफ कोर्स यहाँ पे पोएट की राइटिंग के टैलेंट की बात की जा रही है। उसको छुपाना मेरे लिए डेथ टू हाइड, यानी कि मौत के बराबर होगा। उस राइटिंग के टैलेंट को छुपाना मेरे लिए मौत के बराबर होगा और अब वो मुझ में दफन हो चुका है। लॉज्ड मतलब दफन हो चुका है और यूजलेस है वो टैलेंट। यार एक बात तो है यहाँ पर, एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि इस पोएम में पोएट को चिंता इसलिए नहीं है कि उसकी आंखों की रोशनी चली गई, बल्कि उसे चिंता इस बात की है कि गॉड के साथ उसकी जो फेथ है, जो रिलेशनशिप है, उसमें प्रॉब्लम ना आ जाए। उसे चिंता, मेन जो प्रॉब्लम है वो इसी की है। यहाँ पर इस पोएम में ये जो लाइट वर्ड है दोस्तों, ध्यान देना, ये एक सिंबल है। इसके यहाँ पर दो मतलब हैं। एक तो लाइट का मतलब उसकी आंखों की रोशनी से है, ऑफ कोर्स आंखों की रोशनी से है, लेकिन दूसरा एक सिंबॉलिक मीनिंग और है। गॉड को भी बाइबल में लाइट की ही तरह देखा जाता है। लाइट वो पहली चीज थी जिसे गॉड ने बनाया था। संसार जब बना रहे थे गॉड, तो लाइट वो पहली चीज थी।
लॉस ऑफ लाइट मतलब सिर्फ आंखें जाना नहीं, एक सिंबॉलिक मीनिंग और भी है कि गॉड से फेथ चले जाना, गॉड से कनेक्शन टूट जाना, लॉस ऑफ लाइट। वैसे इस पोएम के पूरे टेक्स्ट का लाइन बाय लाइन मीनिंग मैं एक वीडियो में पहले समझा चुका हूं, उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको देख लेना। यहां पर मैं एनालाइज कर रहा हूं। अब यहां पर देखो, यहां पर एट्थ लाइन जैसे ही खत्म होती है उसके बाद में पेशेंस, ये पेशेंस जो है इस पोएम में पोएट की इंटरनल सेंस है, यानी पोएट का पेशेंस उसे रिप्लाई करता है। यहाँ पर पेशेंस को पर्सोनिफाई किया गया है, उसका पेशेंस उसे रिप्लाई कर रहा है और यहीं से ही सस्टेट शुरू हो जाता है, यानी कि सॉल्यूशन शुरू हो जाता है। और इससे पहले एक रेटोरिकल क्वेश्चन पूछा गया है। ये वो रेटोरिकल क्वेश्चन है, doth God exact day labour light denied. मतलब गॉड उनसे भी डे लेबर करवाना चाहते हैं जिनकी आंखों की रोशनी नहीं है। ये एक रेटोरिकल क्वेश्चन है। रेटोरिकल क्वेश्चन वो होता है जिसका जवाब पोएट जानना नहीं चाहता। पहले भी बता चुका हूं काफी वीडियोस में मैं। ध्यान रखना है, इस पोएम में आयम्बिक पेंटामीटर का यूज किया गया है। कौन से मीटर का यूज किया गया है? आयम्बिक पेंटामीटर। और एक चीज और ध्यान देने वाली है कि इस पोएम में बाइबल के चैप्टर 25 में गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू की स्टोरी का रेफरेंस लिया गया है।